तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट के क्लास एट के mcqs के क्वेश्चंस पढ़ेंगे। तो देख लेते हैं यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पे क्या पूछा गया है, which of the following crops would enrich the soil with nitrogen. तो इसमें ये बोला गया है कि यहाँ पे कौन सी ऐसी क्रॉप है या फसल है जो यहाँ पे मिट्टी में नाइट्रोजन प्रोवाइड करती है। तो जान लेते हैं सबसे पहले जो नाइट्रोजन यहाँ पे प्रोवाइड करेगी उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, लेगुमिनियस प्लांट बोलते हैं। तो लेगुमिनियस प्लांट होते क्या हैं, लेगुमिनियस प्लांट वो होते हैं जो हमारे मिट्टी के अंदर उगाए जाते हैं, लेगुमिनियस प्लांट बोलते हैं। और कौन से होते हैं वो जो मिट्टी के अंदर उगाए जाते हैं, जैसे कि हमारा यहाँ पे दालें हो गई, पल्सेस हो गया। और इसमें जो होगा हमारा ऑप्शन वो बी सही होगा, क्योंकि जो मटर है वो भी हमारी क्या होती है, मिट्टी के नीचे उगाई जाती है। इन प्लांट्स में होता क्या है, इन प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं, जो जड़ होते हैं, उसमें क्या होता है, राइजोबियम बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। वो क्या करते हैं, वो एटमॉस्फेरिक गैस को कंपाउंड में चेंज करते हैं, जिससे यहाँ पे सॉइल नाइट्रोजन उसको ईजिली एब्जॉर्ब कर पाती है और अच्छे से ग्रोथ कर पाती है। जैसे कि हम यहाँ पे क्रॉप रोटेशन में भी यूज़ करते थे, मतलब एक लेगुमिनियस और एक नॉन लेगुमिनियस प्लांट लगाते थे, इससे यहाँ पे जो सॉइल में नाइट्रोजन की डिफिशियंसी नहीं होती थी। तो ये तो यहाँ पे हो गया हमारा बी ऑप्शन। अब देखते हैं यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, which of the following is not a kharif crop. तो पहली बात जो खरीफ क्रॉप होते हैं वो हमारे खरीफ सीजन में उगते हैं। जैसे कि हमारा खरीफ कौन सा होता है, हमारा रेनी सीजन होता है। खरीफ हमारा कौन सा होता है, रेनी सीजन में उगते हैं, ठीक है। बट हमें ये बताने कि कौन से यहाँ पे रेनी सीजन में नहीं उगते, मतलब रेनी सीजन में सबसे ज़्यादा क्रॉप्स को पानी चाहिए होता है, बट यहाँ पे मस्टर्ड को क्या होता है, कम पानी चाहिए होता है। और मस्टर्ड हमारे कब उगते हैं, विंटर सीजन में, मतलब मस्टर्ड हमारा हो गया रबी क्रॉप। तो इसका मतलब यहाँ पे कौन सा खरीफ क्रॉप नहीं है, वो हमारा है मस्टर्ड। अब हम यहाँ पे बढ़ेंगे अपने थर्ड क्वेश्चन की तरफ। देखते हैं यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, in agriculture broadcasting is use for. Agriculture जो हम खेती करते हैं तो यहाँ पे पूछा गया जो ब्रॉडकास्टिंग वर्ड है हम किस लिए यूज करते हैं। तो मैं सिंपल आपको बताना चाहता हूँ, ब्रॉडकास्टिंग मतलब होता है sowing of seeds by hand, मतलब हम जो हाथ से बीज बोते हैं। तो यहाँ पे प्लफिंग द फील्ड्स नहीं होगा, रोटेटिंग द क्रॉप्स नहीं होगा, रिमूविंग द वीड्स नहीं होगा। कौन सा होगा हमारा इसमें ऑप्शन डी होगा, जो हम यहाँ पे बीज बोते हैं, बीज जो हम यहाँ पे बोते हैं वो हाथ से बोते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर में जो बोला गया है, यहाँ पे क्या बोला गया है, fish liver oil is rich in, मतलब फिश लीवर ऑयल में यहाँ पे क्या ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है, vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। बट यहाँ पे इसमें चार ऑप्शन हमें और दे रखे हैं नीचे, तो इनमें से यहाँ पे एक ऑप्शन हमें क्या करना है, सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे जो होता है हमारे जो फिश लीवर ऑयल में जो ज़्यादा विटामिन प्रेजेंट होते हैं वो हमारे कौन कौन से होते हैं, ए और डी होते हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। अगर मान लो यहाँ पे ये नीचे वाला नहीं दे रखा और यहाँ पे vitamin A B C D में से किसी में पूछा है तो आप कौन सा दोगे इसमें, विटामिन डी दोगे। बट अगर ये नीचे वाला ऐसे ऑप्शंस दे रखे हैं तो यहाँ पे हमारा आएगा ए और डी दोनों प्रेजेंट होते हैं फिश लीवर ऑयल में। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या पूछा गया है। फिफ्थ में यहाँ पे पूछा गया है which of the following is not grown by transplantation. तो ट्रांसप्लांटेशन वो होती है जैसे कि हमने क्या होता है, बहुत से जो क्रॉप्स होते हैं वो क्या करते हैं, हम पहले नर्सरी में उगाते हैं, नर्सरी में उगाने के बाद क्या करते हैं, उनके वहाँ से जड़ सहित उसको निकाल लेते हैं, फिर अपनी क्रॉप फील्ड में लगाते हैं। कहाँ पे लगाते हैं हम उसको? क्रॉप फील्ड में लगाते हैं। तो यहाँ पे ये पूछा गया कि यहाँ पे कौन सा ट्रांसप्लांटेशन के द्वारा नहीं किया जा सकता, तो वो हमारा कौन सा होगा? पीस होगा, क्योंकि पीस जो हमारा होता है लेग्यूमिनस प्लांट होता है, ये वैसे हमारे मिट्टी के नीचे उगते हैं, तो यहाँ पे निकालने में इनको प्रॉब्लम होती है, तो ये हमारा ट्रांसप्लांटेशन के जरिए नहीं लगाया जा सकता। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है, which of the following is not a rabi crop. तो यहाँ पे हमें बताना है कि रबी क्रॉप कौन सा नहीं है। तो मैं आपको बता देता हूँ पहले रबी क्रॉप होते क्या है। रबी क्रॉप हमारे रबी सीजन में उगते हैं, मान लो विंटर सीजन कहते हैं उसे। तो विंटर सीजन हमारे अक्टूबर टू मार्च होते हैं। तो यहाँ पे बताना है कि यहाँ पे कौन सा हमारा रबी क्रॉप नहीं है। तो इसका मतलब जो हमारा रबी क्रॉप नहीं होगा वो हमारा होगा सोयाबीन। क्या होगा वो हमारा? सोयाबीन। ऐसा क्यों? क्योंकि सोयाबीन को यहाँ पे क्या होता है, पानी ज़्यादा चाहिए होता है और विंटर सीजन में बरसात कम होती है, जिसकी वजह से ये नहीं उग पाते। इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा वो सोयाबीन का आएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे क्या पूछा गया है। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे क्या पूछा गया है, one of the following crop is not cultivated by sowing its seeds directly into soil. इसमें यह बताना है यहाँ पे ऐसा कौन सा क्रॉप है जहाँ यहाँ पे डायरेक्टली उसको सॉइल में नहीं कल्टीवेट किया जाता, मतलब हाँ उसको पहले नर्सरी में उगाया जाता है, वो हमें बताना है। तो ध्यान से देखना है यहाँ पे कौन सा होगा हमारा, वीट होगा, ग्राम होगा, पैडी होगा, मेज होगा। तो यहाँ पे हमारा जो होगा वो होगा हमारा पैडी, मतलब जो राइस की जो क्रॉप होती है, पैडी मतलब जो राइस की क्रॉप होती है उसे ही बोलते हैं। तो इसको पहले हमें कहाँ उगाना पड़ता है, नर्सरी में उगाना पड़ता है। नर्सरी के बाद हम इसे क्रॉप फील्ड में उगाते हैं। तो इसको डायरेक्टली यहाँ पे कल्टीवेटेड क्रॉप फील्ड में नहीं करते, वही हमें यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन हो गया हमारा, सी। अब क्वेश्चन नंबर एट में देख लेते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है, tomatoes are cultivated by the practice called. तो जो टमाटर होते हैं वो हम कैसे कल्टीवेटेड करते हैं, वो हम यहाँ पे पहले नर्सरी में उगाते थे, फिर हम अपने, अपने क्रॉप फील्ड में उगाते थे, और उस प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोलते थे, ट्रांसप्लांटेशन, जो कि इसका ऑप्शन होगा डी। ठीक है, अब हम देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या पूछा गया है। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन में हमसे क्या पूछा गया है, which of the following can not be provided to the soil by a chemical fertiliser. तो यहाँ पे ये बताया गया कि यहाँ पे मिट्टी में कौन सा ऐसी चीज़ है जो यहाँ पे केमिकल फर्टिलाइजर प्रोवाइड नहीं कर पाता। तो सबसे पहले केमिकल फर्टिलाइजर के मैं आपको नाम बता देता हूँ। एक तो हमारा यूरिया था और सेकंड हमारा यहाँ पे क्या था, एनपीके। अब इसके नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कौन सी चीज़ का सही आंसर है। तो यहाँ पे एन से हमारा होता है नाइट्रोजन, पी से हमारा होता है फॉस्फोरस और के हमारा पोटेशियम। पोटेशियम का जो सिंबल होता है वो होता है के। तो यहाँ पे नाइट्रोजन, पोटेशियम, फॉस्फोरस तो नहीं होगा, बचा क्या हमारा ह्यूमस। ह्यूमस जो होता है वो हमारा कौन प्रोवाइड करता है, मैन्योर, जो कि ऑर्गेनिक होता है। ठीक है, तो मैन्योर और हमने केमिकल फर्टिलाइजर भी पढ़ा था ना यहाँ पे इस चैप्टर में। तो यहाँ पे जो ह्यूमस प्रोवाइड करता है वो कौन सा करता है, मैन्योर कंपाउंड करता है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टेन में देखते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है, which of the following is not grown by transplantation. तो हमें यहाँ पे बताना कि कौन सा यहाँ पे चीज़ है जो यहाँ पे ट्रांसप्लांटेशन के जरिए नहीं उगाई जा सकती।
तो चिलीज, टमाटो, पैडी, ये तीनों चीज़ हमारे पहले क्या होता है, ट्रांसप्लांटेशन से उगाई जाती है। मतलब पहले नर्सरी में उगाएंगे, फिर उसके बाद इसको ले जाकर हम अपने मेन क्रॉप फील्ड में उगाएंगे। तो इसका मतलब जो उसका ऑप्शन जो होगा वो हमारा सही ऑप्शन क्या होगा, डी होगा, पपाया। जो पपीता है हम उसको यहाँ पे नर्सरी में नहीं उगाते, इसको डायरेक्ट हम क्रॉप फील्ड में उगा सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 11 में यहाँ पे क्या पूछा गया है देख लेते हैं। The rhizobium bacteria present in the root nodules of pea plants can fix one of the following from the atmosphere, this one is. तो इसमें बोला है जो हमारे मटर वाले जो पौधे होते हैं उसमें क्या प्रेजेंट होता है, राइजोबियम बैक्टीरिया, जो कि हमारे रूट नोड्यूल्स में प्रेजेंट होता है। वो करता क्या है, एटमॉस्फेयर से वहाँ पे क्या करता है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो एटमॉस्फेयर से वो क्या करता है, नाइट्रोजन गैस लेता है, उसको किस में कन्वर्ट करता है, नाइट्रोजन कंपाउंड में। कौन कन्वर्ट करता है, राइजोबियम बैक्टीरिया, जो कि हमारे रूट नोड्यूल्स में प्रेजेंट होते हैं लेगुमिनस प्लांट के, जो कि यहाँ पे मटर की बात हो रही है। तो यहाँ पे कौन सी चीज़ होगी, वहाँ पे नाइट्रोजन होगी, सी। इसका ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो होगा हमारा नाइट्रोजन। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 में हमसे क्या चीज़ पूछी गई है। The process of beating out grains from the harvested wheat crop is called. मतलब यहाँ पे क्या होता है, जब हमारी फसल तैयार हो जाती है हम उसको हार्वेस्ट करके निकाल लेते हैं, तो वहाँ पे जो उसको, जो उसके ग्रेन्स होते हैं उसको हम क्या करते हैं, पीटते हैं। तो उस प्रोसेस को यहाँ पे क्या बोला जाता है वो हमें बताना है। वो प्रोसेस हमारी होती है थ्रेशिंग, जिसका ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, सी होगा। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 13 में हमसे क्या चीज़ पूछी गई है। The food obtain from animals is very rich in, जो हमें एनिमल द्वारा खाना मिलता है वो उसमें क्या चीज़ ज़्यादा चीज़ प्रेजेंट होती है न्यूट्रिएंट्स में से। तो बताना फैट्स प्रेजेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट्स प्रेजेंट होता है, मिनरल्स प्रेजेंट होता है या प्रोटीन्स प्रेजेंट होता है। तो एनिमल से जो हमें ज़्यादातर फूड मिलता है वो हमें मिल्क मिलता है या उनका मीट या एग मिलता है। तो यहाँ पे मीट और एग की बात की जाए तो यहाँ पे जो उसका ऑप्शन होगा वो हमारा कौन सा सही होगा, वो होगा हमारा प्रोटीन, क्योंकि उसमें प्रोटीन की मात्रा क्या होती है, काफ़ी ज़्यादा होती है। अब क्वेश्चन नंबर 14 में देखते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है। The government agency responsible for purchasing grains from the farmers, safe storage and distribution. इसमें ऐसी कौन सी गवर्नमेंट एजेंसी की बात होती है जो यहाँ पे क्या करती है, किसानों से उनका गेहूं या फसल खरीदती है, उसको अच्छे से स्टोर करके रखती है और उनको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करती है। जैसे कि हमें पता है कि जो गवर्नमेंट हमें राशन भी डिस्ट्रीब्यूट करती है, तो यहाँ पे कौन सी वो एजेंसी है गवर्नमेंट एजेंसी, उसका हमें यहाँ पे नाम बताना है। तो वो हमारी यहाँ पे है F C I. F C I की यहाँ पे जो फुल फॉर्म होगी वो होगी हमारी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ food corporation, food corporation of India, जो यहाँ पे ये सारा काम करती है। क्या क्या करती है वो यहाँ पे, किसानों से उनकी फसल खरीदती है, उसको अच्छी जगह पे स्टोर करके रखती है और डिस्ट्रीब्यूट करती है। तो ये तीनों काम यहाँ पे किसके होते हैं, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के होते हैं। अब हम यहाँ पे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 15 में यहाँ पे क्या पूछा गया है, the process of removing unwanted plants from a crop field is called. तो यहाँ पे हमें बताना है जो हमें अनचाहे प्लांट्स होते हैं, जो हमारे क्या होते हैं मेन क्रॉप के साथ उग जाते हैं, उनको हटाने की प्रोसेस को यहाँ पे क्या बोलते हैं? तो पहले मैं आपको बता देता हूँ उनको हटाया क्यों जाता है। इसलिए हटाया जाता है क्योंकि अगर वो उनके साथ साथ उगेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, उनको न्यूट्रिएंट्स भी चाहिए होगा, उनको भी वहाँ पे नाइट्रोजन चाहिए होगा। तो होता क्या है, जब इनको यहाँ पे नाइट्रोजन मिलने लगता है तो जो हमारी मेन क्रॉप्स होती हैं उनमें क्या होती है, नहीं मिल पाता पूरी तरह से, और सनलाइट भी नहीं मिल पाती और जगह भी घेरती है, जिसकी वजह से जो हमारे मेन क्रॉप्स होते हैं वो सही से उग नहीं पाते। इसलिए इनको यहाँ पे हटाना काफ़ी ज़रूरी होता है। और जब इनको हटाते तो उस प्रोसेस को यहाँ पे जो बोलते हैं वो हमारा बी ऑप्शन होगा, जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, वीडिंग। वीडिंग हम यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों से हटा सकते हैं, जैसे कि हम अपने हाथ से उखाड़ सकते हैं, एक सिकल है उसे भी हम क्या करते हैं यहाँ पे इसे काट के हटा सकते हैं। और इनके वीडीसाइड्स भी आते हैं। वीडीसाइड्स मतलब जो केमिकल होता है जो यहाँ पे मर जाते हैं वाले प्लांट्स, उसको हम यहाँ पे केमिकल का नाम बता देता हूँ, वो है हमारा टू फोर डी, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन था बी सही था वीडिंग। अब यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या पूछा गया है। पोल्ट्री गिव अस, पोल्ट्री जो होती है जो हमारे फार्म में उगाए जाते हैं, फार्म में मतलब जैसे कि हमारा हैन हो गया, तो हैन हमें यहाँ पे क्या क्या चीज़ देता है, हमें मीट भी देता है, जैसे कि हम उसको चिकन भी बोलते हैं, तो वहाँ पे हमें क्या दे रहा है, मीट भी दे रहा है, और हमें वहाँ पे क्या मिल रहा है, अंडे भी मिल रहे हैं। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो हमारा क्या होगा, सी सही होगा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में हमसे क्या पूछा गया है। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में हमसे क्या पूछा गया है, which of the following is not a correct statement for sowing seeds. तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट मतलब यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है यहाँ पे बीज उगाने के लिए। तो ए ऑप्शन यहाँ पे पूछा गया है seed should be sown at right intervals. तो सही बात है, हमें राइट इंटरवल्स में बीज लगाने चाहिए, नहीं तो यहाँ पे एक साथ लगा देंगे तो वहाँ पे क्या होगा, उनको अच्छे से यहाँ पे सॉइल में से न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएगा। तो पहला ऑप्शन तो हमारा सही है। बी यहाँ पे बोला गया seed should be sown at right depth, तो यहाँ पे उसको अंदर डालना भी जरूरी होता है, अगर वो बाहर रहेंगे तो वहाँ पे चिड़िया खा सकती है, तो ये वाला भी हमारा सही है। तो सी बोला गया है हमारा seed should be sown in dry soil, तो यहाँ पे हम सूखी मिट्टी में मिट्टी, जो बीज है उसको नहीं डाल सकते क्योंकि वहाँ पे वाटर भी जरूरी होता है। तो इसका मतलब हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो हमारा क्या होगा, सी सही होगा, क्योंकि यहाँ पे ये स्टेटमेंट हमारा गलत है। और डी भी यहाँ पे क्या बोला गया उसको भी बता देता हूँ, seed should not be sown in highly wet soil. तो यहाँ पे गीली मिट्टी में डाल सकते हैं, बट ये भी हमारा ऑप्शन सही नहीं है क्योंकि ज़्यादा गीली मिट्टी होगी तो वो भी यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकता है। बट ऐसा कुछ ऑप्शन आता है तो आप इसमें सी लगाओगे। अब क्वेश्चन नंबर एटीन देख लेते हैं, यहाँ पे क्या पूछा गया है, which of the following system of irrigation is preferred for the uneven land. Uneven land होता है मतलब कहाँ पे कहीं ऊंचाई होगी, कहीं पे क्या होगी, नीचाई होगी। ऐसे में क्या होगा, अगर हम यहाँ पे पानी डालते हैं तो जो नीचे वाला स्थान है वहाँ पे क्या होगा, पानी इकट्ठा हो जाएगा। तो ऐसी जो यहाँ पे होती है अनइवन लैंड में, तो यहाँ पे कौन सा हम पानी देने के लिए हम कौन सा सिस्टम यूज़ करते हैं, वो है हमारा sprinkler irrigation system, C option. Sprinkler में होता है क्या, जैसे हमारे बारिश की तरह फुहारे होते हैं वैसे ही यहाँ पे पानी देता है, जिससे यहाँ पे क्या होता है बराबर मात्रा में पूरे क्रॉप्स को यहाँ पे पानी मिलता रहता है और एक जगह यहाँ पे पानी इकट्ठा नहीं होता। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो हमारा क्या होगा, सी होगा, स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 में क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 19 में देख लेते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है। The two crops which are not grown by sowing their seeds directly into the soil in large fields. तो कुल मिला के यहाँ पे बोला गया हम डायरेक्ट ये क्रॉप जो है यहाँ पे क्रॉप फील्ड में नहीं उगाते, मतलब पहले हम यहाँ पे कहाँ उगाते हैं उसको, नर्सरी में उगाते हैं, फिर उसको वहाँ पे जब वो उग जाता है, जब वो प्लांट्स में चेंज हो जाता है तो उसको यहाँ पे क्या करते हैं, ट्रांसप्लांटेशन करके अपने मेन क्रॉप फील्ड में लगाते हैं। तो यहाँ पे वो कौन कौन सी चीज़ें वो हमें यहाँ पे बतानी है। पहला option peas, tomato, chillies, maize दे रखा है। तो नीचे भी हमें यहाँ पे दो चीज़ बतानी है, तो यहाँ पे कौन कौन से होंगे ये हमें यहाँ पे देख लेना है। तो क्वेश्चन नंबर 19 में जो होगा वो हमारा ऑप्शन बी और सी सही होगा। मतलब जो यहाँ पे टमाटर और जो मिर्ची है वो हमारे क्या होते हैं, ट्रांसप्लांटेशन के जरिए ही की जाती है। मतलब पहले इसको नर्सरी में उगाया जाता है, फिर अपने मेन क्रॉप फील्ड में उगाया जाता है। तो इसका मतलब जो हमारे यहाँ पे ऑप्शन सही हो गया वो हमारा हो गया बी, ठीक है, बी एंड सी पार्ट। अब क्वेश्चन नंबर 20 में यहाँ पे पूछा गया था best technique of watering the fruits plant and tree. तो यहाँ पे कौन सी बेस्ट टेक्निक है जहाँ पे हम क्या करते हैं, पौधे को पानी दे सकते हैं, मतलब जो फ्रूट प्लांट है और पेड़ को। तो सबसे यहाँ पे जो बढ़िया मेथड है वो हमारा है ड्रिप सिस्टम। ड्रिप सिस्टम में होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे हमारा पेड़ लगा है, यहाँ पे हमारे पौधे लगे, यहाँ पे हमारा जो भी लगा है, ठीक है, मतलब पेड़ पौधे लगे। अब होगा क्या, यहाँ पे ड्रिप सिस्टम जो होगा, जैसे कि यहाँ पे एक पाइप जाती है और यहाँ पे एक तरह से होल होता है, तो मतलब यही यहीं यहीं से पानी जाता रहता है। इसका मतलब ये वहीं पे पानी डालता है जहाँ पे हमारा क्या होता है, पेड़ या पौधे लगे होते हैं, जैसे कि यहाँ पे फ्रूट प्लांट और ट्री की बात हो रही है। होप आपको ये mcqs जितने भी ये समझ में आया होगा। Thanks for watching.